भाईयों और भेनों, सौ साल की सबसे बड़ी विपत्ती सिर्फ भारत पर नहीं, पूरी दुनिया पर आई है, पूरी मानवजात पर आई है आजी विक्रिकाप पर संकट आया, कोरोना लोगडाउन के कारण काम धंदे बंद करने पड़े, लेकिन देश ने अपने नागरीकों को भूखा नहीं सोने दिया दुर्भाग्य से दुनिया के कई देशों के लोगों पर, आज संक्रमण के साथ साथ बुख मरी का भी बीशन संकट आ गया है लेकिन भारत ने संक्रमण की आहट के पहले दिन से ही इस संकट को पहचाना और इस पर काम किया इसलिए अज दुनिया भर में प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के प्रसंसा हो रही है बड़े बड़े एक्सपर्ट इस बात की तारिप कर रहे हैं कि भारत अपने 80 करोड से अधिक लोगों को इस महामारी के दौरान मुप्त अनाच उपलब्द करा रहा है दो लाख करोड रुपिय से अधिक यह देश खर्च कर रहा है मकसद एक ही है कोई भारत का मेरा भाई बैन मेरा कोई भारतवासी भूखा न रहे आज दो रुपिय किलो गेहूं तीन रुपिय किलो चावल के कोटे के अतिरिक हर लाभारती को पांच किलो गेहूं और चावल मुप्त दिया जा रहा है यानि इस योजना से पहले की तुल्ना में राशन काड़ धारकों को लगबग डबल मात्रा में राशन उप्लब्द कराया जा रहा है ये योजना दिवाली तक चलने वाली है बिवाली तक किसी गरिब को पेट भरने के लिए अपने जेब से पैसा नहीं निकालना पड़ेगा गुजरात मैं भी लगबग साड़े तीन करोड लाभारतियों को मुप्त राशन का लाप आज मिल रहा है मैं गुजरात सरकार की इस बात के लिए भी प्रसंसा करूंगा कि उसने देश के दूसरे हिस्सों से अपने यहां काम करने वाले स्रमीकों को भी प्राथिक्ता दी कोरोना लोकडाउन के कारण प्रभावित हुए लाखों स्रमीकों को इस योजना का लाब मिला है इसमें बहुत सारे ऐसे सासी थे जिनके पास या तो राशनकार था ही नहीं या फिर उनका राशनकार दुसरे राज्यों का था गुजरात उन राज्यों में हैं जिसने सबसे पहले बन नेशन बन राशनकार की योजना को लागू किया बन नेशन बन राशनकार का लाब गुजरात के लाखो स्रमिक साथ्यों को हो रहा है